नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कुमार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel true and details में। तो दोस्तों, इस वीडियो में railway NTPC, railway group D परीक्षा और बिहार स्टेट पुलिस परीक्षा से संबंधित 20 महत्वपूर्ण प्रश्न को लिया गया है, जो कि पिछले बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं दोस्तों। और ये जितने भी 20 प्रश्न हैं दोस्तों, इनका सही सही उत्तर दे के आप अपनी तैयारी को जांच सकते हैं दोस्तों। और 20 में से कितने प्रश्न कर पाते हो वो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अंत में हमने आपसे एक सवाल भी पूछा है जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, सीसा और टीन की मिश्र धातु को कहते हैं। देखते हैं ऑप्शन। ऑप्शन है एक सोल्डर, दो स्टील, तीन उपधातु, चार उपर्युक्त तीनों। तो इसका आंसर सोचने के लिए आपको तीन सेकंड का समय दिया जा रहा है दोस्तों, तो सोचिए। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक सोल्डर। सीसा और टीन की मिश्र धातु को सोल्डर कहते हैं दोस्तों, याद रखिएगा। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं, हम अगला प्रश्न देख लेते हैं। कार्बन का कौन सा अपरूप सबसे कठोर होता है? ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शंस एक कोयला, ऑप्शन दो लोहा, तीन हीरा, चार ग्रेफाइट। तो आपको ऑप्शन आंसर सोचने के लिए आपको तीन सेकंड का समय दिया जा रहा है। तो दोस्तों आंसर सोचिए। तो इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन तीन हीरा। कार्बन का सबसे कठोर अपरूप हीरा होता है दोस्तों, याद रखिएगा। तो चलिए तीसरे प्रश्न के ऊपर हमारा तीसरा प्रश्न, कॉपर को वायु में जलाने पर कौन सा यौगिक बनता है? ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शन है एक कॉपर ऑक्साइड, दो कॉपर हाइड्रेट, तीन कॉपर, चार कॉपर हाइड्रोक्साइड। तो इसका आंसर आपको देने के लिए तीन सेकंड मिलते हैं, तो जल्दी सोचिए। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक कॉपर ऑक्साइड। कॉपर को वायु में जलाने पर कॉपर ऑक्साइड बनता है दोस्तों, याद रखिएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है जितने भी हैं। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं, हम अगला प्रश्न, धातुओं को पीटकर पत्थर बनाना आसान है, यह धातु के किस गुणधर्म को बतलाता है? ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शन एक कठोरता, दो सक्रियता, तीन चालकता, चार आघातवर्धता। तो इसका आंसर सोचने के लिए आपको तीन सेकंड का समय दिया जाता है, तो सोचिए। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन चार आघातवर्धता। धातुओं को पीटकर पत्थर बनाना यह आघातवर्धता को बतलाता है दोस्तों, धातु के इस गुणधर्म गुणधर्म को बतलाता है। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं, हम अगला प्रश्न, एसिटिक एसिड को डैश कहा जाता है। ऑप्शन एक कास्टिक सोडा, दो सिरका, तीन बेंजिक सोडा, चार स्पिरिट। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो सिरका। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं, हम अगला प्रश्न, क्षारीय धातु का गुण क्या है? एक कमरे के ताप पर स्थित होती है, दो कमरे के ताप पर बाष्पीकृत होती है, तीन इलेक्ट्रॉन को आसानी से छोड़ देती है, चार इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर सोचने के लिए तीन सेकंड मिलेगा दोस्तों, पिछले क्वेश्चन में नहीं दिया इसके लिए सॉरी। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन इलेक्ट्रॉन को आसानी से छोड़ देती है दोस्तों, क्षारीय धातु की गुण यही है। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं, हम अगला प्रश्न देख लेते हैं।
पित्तल मिश्र धातु का मुख्य घटक कौन से हैं? एक तांबा और चांदी, दो चांदी और सोना, तीन तांबा और जस्ता, चार जस्ता और निकेल। तो इसका आंसर सोचिए दोस्तों। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन, तांबा और जस्ता। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं, हम अगला प्रश्न देख लेते हैं। सेब का स्वाद मुख्य रूप से निम्न में से किसके कारण होता है? सेब जो खाते हैं हम लोग ना, वही फल। इसका ऑप्शन देखते हैं। एक इथेनॉल, दो एसीटोन, तीन बेंजीन, चार निकोटीन। तो इसका आंसर सोचिए जल्दी, जवाब दीजिए। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक इथेनॉल। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। गाय के दूध में किसके कारण पीलापन रहता है दोस्तों, याद रखें। तो इसका ऑप्शन है मेलानिन, दो कैरोटीन, तीन एस्पिरिन, चार उपर्युक्त तीनों। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो कैरोटीन। गाय के दूध में जो पीलापन होता है ना दोस्तों, वो कैरोटीन के कारण ही होता है। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं हम अगला प्रश्न। रक्त का कब्रगाह किसे कहा जाता है? ऑप्शन देखते हैं। एक हृदय को, दो फेफड़े को, तीन प्लीहा को, चार धमनी को। तो इसका आंसर सोचनी सोचिए जल्दी और कमेंट में जरूर बताइए। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन प्लीहा को। रक्त का कब्रगाह प्लीहा को कहा जाता है दोस्तों, याद रखिएगा प्लीहा को। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं हम अगला प्रश्न। मानव त्वचा में पाए जाने वाला वर्णक है। ऑप्शन एक मेलानिन, दो रक्त, तीन कीरोटीन, चार इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर सोचिए दोस्तों। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक मेलानिन। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? ऑप्शन एक विटामिन सी में, ऑप्शन दो विटामिन के में, ऑप्शन तीन विटामिन ए में, ऑप्शन चार विटामिन बारह में। तो आंसर सोचिए दोस्तों, उम्मीद है आप आंसर दे चुके होंगे। तो इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन चार विटामिन बी बारह में। तो चलिए यानी बी ट्वेल्व में। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। भारतीय संविधान के किस भाग को उसकी कुंजी कही गई है? तो ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शन एक मूल अधिकार को, ऑप्शन दो प्रस्तावना को, ऑप्शन तीन कानूनी कर्तव्य को, ऑप्शन चार भाग बारह को। तो इसका आंसर बताइए दोस्तों। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो प्रस्तावना को। भारतीय संविधान के प्रस्तावना को भारतीय संविधान का कुंजी कहा गया है दोस्तों, याद रखिएगा। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं हम अगला प्रश्न। लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा किसमें निहित है? एक राज्य की नीति निदेशक तत्व में, दो संसद में, तीन संघ में, चार प्रशासन में। तो इसका आंसर दीजिए दोस्तों जल्दी से।
तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक, राज्य की नीति निदेशक तत्व में। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं, हम अगला प्रश्न देख लेते हैं। बौद्ध संघ में भिक्षुणी के रूप में स्त्रियों के प्रवेश की अनुमति बुद्ध द्वारा दी गई थी। कहाँ पर दोस्तों? देखते हैं ऑप्शन। ए राजगृह में, दो वैशाली में, तीन कुशीनगर में, चार श्रावस्ती में। तो इसका आंसर दीजिए जल्दी से दोस्तों। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो वैशाली में। मेरे उम्मीद से इसका आंसर मात्र पचास प्रतिशत ही दे पाएंगे, ज़्यादा नहीं दे पाएंगे। तो चलिए आगे और बढ़ते हैं, हम अगला प्रश्न देख लेते हैं। स्वतंत्रता आंदोलन में पहली बार जेल जाने वाले स्वतंत्रता संग्राम सेनानी कौन थे? एक गांधी जी, दो बाल गंगाधर तिलक, तीन लाला लाजपत राय, चार लियाकत अली। तो ऑप्शन इसका आंसर दीजिए दोस्तों जल्दी से। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो बाल गंगाधर तिलक। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न। भारत में जैव विविधता की दृष्टि से धनी स्थान है। ऑप्शन एक पूर्वी घाट, दो रेगिस्तान, तीन पश्चिमी घाट, चार थार रेगिस्तान। तो इसका आंसर जल्दी से दीजिए दोस्तों। उम्मीद है आप आंसर दे दिए होंगे। तो इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर है ऑप्शन तीन पश्चिम घाट। भारत में जैव विविधता की दृष्टि से धनी स्थान पश्चिम घाट है दोस्तों, याद रखिएगा। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं, हम अगला प्रश्न। ईमेल किस एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल का यूज करती है? ऑप्शंस एक एच टी टी पी, दो एफ टी पी, तीन एस एम टी पी, चार तीनों का। तो इसका आंसर सोचिए जब दोस्तों, ये कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन S M T P. Email जो भेजा जाता है दोस्तों वही इसी एप्लीकेशन लेयर का प्रोटोकॉल का यूज करती है दोस्तों, याद रखिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न। विश्व शांति दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन एक एक दिसंबर, दो इक्कीस सितंबर, तीन आठ मार्च, चार दो अक्टूबर। तो इसका आंसर जब जवाब जल्दी दीजिए दोस्तों आंसर। और आंसर के अलावा तीन जो ऑप्शन है दोस्तों, इसका इसका आंसर भी आप दे सकते हैं कमेंट बॉक्स में कि एक दिसंबर को क्या होगा और बाकी जो है वो सबका क्या होगा। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो इक्कीस सितंबर को विश्व शांति दिवस मनाया जाता है दोस्तों। और कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं कि एक दिसंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है, आठ मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है और दो अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है। तो चलिए हम आखिरी प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा आखिरी प्रश्न क्या है? चंद्रकांता नामक पुस्तक के लेखक कौन है? एक देवकीनंदन खत्री, दो वेदव्यास, तीन कनिष्क, चार शूद्रक। तो इसका आंसर जल्दी से दीजिए दोस्तों।
तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक, देवकी नंदन खत्री। चंद्रकांता नामक पुस्तक है दोस्तों, उनके लेखक देवकी नंदन खत्री है दोस्तों। तो चलिए आपके लिए एक प्रश्न है, आपके लिए प्रश्न देख लेते हैं। आपके लिए प्रश्न क्या है? प्रश्न है, बगदाद के खलीफा से सुल्तान पद की वैधानिक स्वीकृति प्राप्त करने वाला पहला शासक कौन था? चलिए दोस्तों, बड़ी बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और बहुत ही क्या कहते हैं टफ भी है। तो इसका आंसर आप ज़रूर हमें कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो पसंद आया तो कृपया लाइक करके शेयर करें और हो सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि जितने भी वीडियो मैं डालता हूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुँचे दोस्तों। और कल से एक नया शुरुआत होने वाली है दोस्तों, वीडियो पर बने रहिएगा और लाभ पाते रहिएगा। तो चलिए दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। आज तक के लिए इतना ही।